Hello everyone, welcome to crazy GkTrick. Friends, आज हम आपके लिए लेके आए हैं upsc से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। फ्रेंड्स, 5 जून को upsc का prelims पेपर है, उसको ध्यान में रखते हुए हमने कुछ इंपॉर्टेंट 50 करंट अफेयर निकाले हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस तो करेंगे ही, साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर हम इस बात को भी डिस्कस करेंगे कि prelims क्लियर करने के लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, खासकर सिविल सर्विसेज एग्जाम में। फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं इससे आपका क्विक रिवीजन भी हो जाएगा, साथ में अगर आपने कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस कर दिया है तो वो टॉपिक भी आप यहाँ पर समझ सकते हैं। आप यहाँ पर साथ-साथ आंसर भी दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपका क्या एक्यूरेसी लेवल चल रहा है। तो फ्रेंड, चालू करते हैं आज का सेशन। यहाँ पर हम देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन जो कि है कार्बन सिंक के बारे में। फ्रेंड्स, यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और हमसे बोला गया है कि हमको करेक्ट स्टेटमेंट को चुनना है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि कार्बन सिंक ऐसा सिस्टम होता है जो कार्बन को एब्जॉर्ब करता है और बिल्कुल भी कार्बन को एमिट नहीं करता है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोलता है कि artificial carbon sequestration is an example of carbon sink, यानी कि जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन टेक्निक्स देखने को मिलती है हमको वो एक एग्जाम्पल है कार्बन सिंक का। फ्रेंड्स, अगर यहाँ पर हम बात करें कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, मगर यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। आइए समझते हैं कि फर्स्ट स्टेटमेंट गलत क्यों है। फ्रेंड्स, यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट गलत इसलिए है क्योंकि कार्बन सिंक में कुछ मात्रा में कार्बन एमिट भी होता है। और अगर हम बात करें कि क्या होती है प्रॉपर डेफिनेशन कार्बन सिंक की, तो कार्बन सिंक नेचुरल या आर्टिफिशियल रिजर्वायर होता है जो अपने अंदर कार्बन को स्टोर करता है, एब्जॉर्ब करता है और कुछ मात्रा में एमिट भी करता है, मगर हमेशा वो अधिकतर मात्रा में एब्जॉर्ब करेगा और बहुत कम मात्रा में एमिट करेगा। और नेचुरल कार्बन सिंक की अगर हम बात करें तो वो है सॉइल, फॉरेस्ट और ओशियंस, ये सब नेचुरल कार्बन सिंक हैं। और आज के ज़माने में हमने पॉल्यूशन को देखते हुए कुछ आर्टिफिशियल कार्बन सिंक्स भी बनाए गए हैं, जिसको बोला जाता है आर्टिफिशियल कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन टेक्निक्स। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इसका हो जाएगा 2 ओनली। आइए बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन क्लाइमेट चेंज के कॉन्टेक्स्ट में है। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि इंडिया ने ये कमिटमेंट किया है कि वो 2070 तक कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा, और इंडिया ने ये कमिटमेंट किया है twenty fifth conference of party meeting में जो ग्लासगो में हुई थी। फ्रेंड्स, सेकंड स्टेटमेंट बोलता है कि कार्बन न्यूट्रलिटी उस पॉलिसी को रेफर करती है जहां पर हम ये कमिटमेंट करते हैं कि हम आने वाले समय में कार्बन एमिशंस को बिल्कुल नहीं बढ़ाएंगे, बल्कि जो आज की डेट में कार्बन एमिशन हो रहा है उसको हम किसी तरह से ऑफसेट करेंगे या फिर उसको कम करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, मगर फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। और फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर इसलिए गलत है क्योंकि यहाँ पर जो कॉप 25 लिखा है इसको कॉप 26 होना था। तो फ्रेंड्स, बहुत माइन्यूट डिटेलिंग पे हमको ध्यान देना पड़ता है जब भी हम सिविल सर्विसेज का पेपर दे रहे होते हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ पर ग्लासगो समिट में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ सामने आती है, वो ये है कि यहाँ पर हमको ग्लासगो ब्रेक थ्रू एजेंडा देखने को मिलता है, जिसके तहत यहाँ पर 40 कंट्रीज़ ने मिलकर ये बात उठाई है कि वो अब क्लीन और ग्रीन टेक्नोलॉजी की तरफ आगे बढ़ेंगी और इसके डेवलपमेंट को प्रमोट करेंगी। इस ब्रेक थ्रू एजेंडा में इंडिया भी पार्टनर कंट्री है। इस पॉइंट को भी फ्रेंड्स आप जरूर याद रखिएगा। इसके अलावा इस समिट से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपको वो सब पता होना चाहिए। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्कुलर इकोनॉमी के बारे में। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह बोलता है कि circular economy is a model of production जो फोकस करता है रिसाइकलिंग पर। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर बोलता है कि circular economy life cycle of products को कम कर देता है, यानी कि अगर कोई प्रोडक्ट 10 साल चलता है तो वो सर्कुलर इकोनॉमी की वजह से 8 साल चलेगा या 9 साल चलेगा, उसकी लाइफ कम हो जाएगी। और यहाँ पर हमको मार्क करना है रॉन्ग स्टेटमेंट। फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट्स रॉन्ग हैं। आइए डिस्कस करते हैं ये दोनों स्टेटमेंट रॉन्ग क्यों हैं। Circular economy model of production के साथ साथ मॉडल ऑफ कंजम्पशन भी होती है। यहाँ पर हम ये चीज़ देखते हैं कि किस तरीके से हम चीज़ों को, रिसोर्सेज को शेयर करेंगे, लीज पे देंगे, उनको रीयूज़ करेंगे, रिपेयर करेंगे, रिफर्बिश करेंगे, रिसाइकिल करेंगे। हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं, प्रोडक्ट्स हैं, मटेरियल हैं। और जब भी कोई प्रोडक्ट सर्कुलर इकोनॉमी के तहत बनाया जाता है तो उसकी लाइफ साइकिल बढ़ती है, ना कि कम होती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा सी, बोथ 1 एंड 2। आप एग्जाम में जब भी क्वेश्चन पेपर पढ़ें तब इस बात पर ध्यान दें कि एग्जामिनर आपसे करेक्ट स्टेटमेंट को मार्क करने को बोल रहा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट को। फ्रेंड्स, बहुत सारे बच्चों से हर साल इस स्टेटमेंट के चक्कर में गलतियां हो जाती हैं और वो सही आंसर जानते हुए भी गलत आंसर मार्क कर देते हैं, और खासकर जब बच्चे एग्जाम में स्ट्रेस ले लेते हैं तब उनसे ऐसी गलतियां हो जाती हैं। आइए बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट एंटी डंपिंग ड्यूटी के बारे में है। ये स्टेटमेंट ये बोलता है कि कंट्रीज एंटी डंपिंग ड्यूटी तब लगा सकती हैं जब उनको पता चले कि जिस कंट्री से वो इंपोर्ट कर रहे हैं उस कंट्री में उस प्रोडक्ट के अंदर सब्सिडी मिलती है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है यहाँ पर काउंटर वेलिंग ड्यूटी के बारे में, और काउंटर वेलिंग ड्यूटी तब लगाई जाती है जब आपको पता चले कि जिस कंट्री से आपने इंपोर्ट करा है कोई प्रोडक्ट, वो प्रोडक्ट वो फेयर वैल्यू से कम में बेच रहा है आपकी कंट्री में। इसको फ्रेंड्स हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। मान लीजिए इंडिया और चाइना इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, तो इंडिया ने चाइना से मोबाइल इंपोर्ट किया और वो मोबाइल चाइना के अंदर तो सौ रुपये का था, मगर जब इंडिया ने इंपोर्ट करा तो चाइना ने इंडिया को अस्सी रुपये का दिया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जानबूझकर चाइना इंडिया को अस्सी रुपये का इसलिए दे रहा है क्योंकि इंडिया की जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है मोबाइल को लेकर, उसको वो तोड़ सके, उसका वो बिजनेस ख़राब कर सके। तो फ्रेंड्स ऐसा सिनेरियो में इंडिया क्या कर सकता है, ऐसे सिनेरियो में फ्रेंड्स इंडिया फिर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाएगा, काउंटर वेलिंग ड्यूटी नहीं लगाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट गलत हैं, क्योंकि जो पहला वाला स्टेटमेंट है वो काउंटर वेलिंग ड्यूटी को डिफाइन करता है और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर एंटी डंपिंग ड्यूटी को डिफाइन करता है। और यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि हमको रॉन्ग स्टेटमेंट को मार्क करना है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, तो आंसर इसका हो जाएगा सी। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इसलिए आया है क्योंकि इंडिया ने चाइना के बहुत सारे प्रोडक्ट्स पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई है। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। आइए बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने common entrance test for central universities को प्रपोज किया था। सेकंड स्टेटमेंट है यहाँ पर कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी CUET को लेकर गाइडलाइंस फॉर्मुलेट करेगी और इस टेस्ट को कंडक्ट भी कराएगी। और यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट मार्क करना है। फ्रेंड्स यहाँ पर पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, मगर सेकंड स्टेटमेंट में कुछ गलती है। फ्रेंड्स यहाँ पर यह बात तो सही है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी CUET को कंडक्ट कराएगी, मगर फ्रेंड्स इस CUET test को लेकर जो गाइडलाइंस फॉर्मुलेट करेगा वो है UGC, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये बात पता होना चाहिए। और यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट मार्क करना है, तो सिर्फ यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ओनली वन ए। CUET के बारे में फ्रेंड्स कुछ और बातें भी पता कर लेते हैं। CUET test तेरह लैंग्वेज में कंडक्ट कराया जाएगा और इसके सिलेबस में ट्वेल्थ क्लास के NCERT तक ही पूछा जाएगा। यहाँ पर जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं उनको CUET देने की ज़रूरत नहीं है। इस टेस्ट के बाद फिलहाल कॉमन काउंसलिंग नहीं होती है, जैसे कि IIT और हमको नीट में देखने को मिलता है, मगर आने वाले समय में हमको ये चीज़ भी देखने को मिल सकती है। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में ट्वेल्थ क्लास के परसेंटेज के बेसिस पर एडमिशन नहीं मिलेगा। अब आपको ये टेस्ट देना कंपलसरी है। इस टेस्ट में जो मार्क्स आएंगे उसके आधार पर ही आपको एडमिशन मिलने वाला है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हेरात फेस्टिवल के बारे में बात करता है। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि जम्मू एंड कश्मीर में इस फेस्टिवल को बनाया जाता है। सेकंड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग इसको मकर संक्रांति के दिन मनाया जाता है। थर्ड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग इस फेस्टिवल को कश्मीरी पंडित सेलिब्रेट करते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स हमको करेक्ट स्टेटमेंट को मार्क करना है। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, थर्ड स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, मगर सेकंड स्टेटमेंट में कुछ गलती है। फ्रेंड्स इस फेस्टिवल को मकर संक्रांति के दिन नहीं बल्कि शिवरात्रि के दिन मनाया जाता है। और यहाँ पर जो वर्ड है हेरात, इसका मतलब ही होता है नाइट ऑफ हरा, और हरा का मतलब होता है शिवा, यानी कि नाइट ऑफ शिव। तो फ्रेंड्स इस फेस्टिवल को मनाया जाता है शिवरात्रि के ओकेजन पर। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ओनली वन एंड थ्री, यानी कि सी।
रिसेंटली हमने देखा था कि कश्मीरी पंडित काफ़ी न्यूज़ में थे, इसलिए उनके फेस्टिवल के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि UPSC में हमेशा कोई भी क्वेश्चन अगर आता है तो वो कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स के आसपास ही होता है, भले ही वो स्टैटिक जीके या स्टैटिक सब्जेक्ट से वो क्वेश्चन आ रहा हो। यहाँ पर UPSC में स्टैटिक जीके भी करंट अफेयर्स से इंस्पायर्ड होती है, तो आप जब भी कोई स्टैटिक टॉपिक पढ़ें तो उस टॉपिक पर ज़्यादा ध्यान दें जो टॉपिक न्यूज़ में है। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहाँ पर सन सिंक्रोनस ऑर्बिट की बात की गई है और इन चारों में से हमको एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि सन सिंक्रोनस ऑर्बिट एक स्पेशल केस है पोलर ऑर्बिट का। फ्रेंड्स, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है क्योंकि सन सिंक्रोनस ऑर्बिट पोलर ऑर्बिट में ही होती है और ये अर्थ के अराउंड रोटेट करती है नॉर्थ से साउथ डायरेक्शन की तरफ। सेकंड स्टेटमेंट ये बोलता है कि सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में जो भी सैटेलाइट होती है वो हमेशा सेम स्पॉट पर आती है सेम लोकल टाइम पर। इसको फ्रेंड्स हम एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स मान लीजिए दिल्ली, अगर हम दिल्ली पर नज़र रखना चाहते हैं शाम के चार बजे और हम ये देखना चाहते हैं कि शाम के चार बजे किस तरह का एनवायरनमेंट होता है दिल्ली में, तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमको उस चीज़ को ऑब्जर्व करने के लिए सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में सैटेलाइट को रखना पड़ेगा। फिर वो सैटेलाइट रोज़ चार बजे दिल्ली के ऊपर से निकला करेगी और दिल्ली को ऑब्जर्व करा करेगी। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यही बात बोलता है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर है कि इसरो ने recently E O S O four satellite को लॉन्च किया है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। ये सैटेलाइट एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट ही है। पी एस एल वी ने इसको लॉन्च किया है और फरवरी में ही इसका लॉन्च हुआ था। इसरो का ही सबसे पहला मिशन था 2022 का। यहाँ पर फोर्थ स्टेटमेंट ये बोलता है कि जो भी सैटेलाइट्स सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में होती हैं वो हमेशा एक फिक्स पोजीशन में दिखेंगी हमको अगर हम अर्थ से ऑब्जर्व करें। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में जो भी सैटेलाइट्स होती हैं वो नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन में अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करती हैं। मगर फ्रेंड्स अगर हम इन सैटेलाइट्स को सन से ऑब्जर्व करेंगे तो हमको ये रिलेटिवली फिक्स्ड पोजीशन पर दिखेंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, यहाँ पर अर्थ की जगह सन को होना चाहिए था, तो उसका आंसर हो जाएगा डी। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है द सेरोगेसी रेगुलेशन एक्ट 2021 के बारे में, और यहाँ पर हमको मार्क करना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये एक्ट रेगुलेट करना चाहता है commercial surrogacy in India. Friends ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि सेरोगेसी रेगुलेशन एक्ट आया इसलिए है क्योंकि वो कमर्शियल सेरोगेसी को बैन करना चाहता है बिल्कुल, और वो यहाँ पर रेगुलेट करेगा एल्ट्रुइस्टिक सेरोगेसी को, यानी कि जो लोग स्वेच्छा से सेरोगेट बनना चाहते हैं उनको यहाँ पर प्रमोट किया जाएगा और जो कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से सेरोगेसी हो रही थी इंडिया में उसको यहाँ पर बंद कर दिया जाएगा।
सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह बोलता है कि जिन कपल्स की दो साल से ज़्यादा मैरिज को हो चुका है वो लोग सरोगेसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि मिनिमम फाइव साल की मैरिज के बाद ही आप सरोगेसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह बोलता है कि जो कपल्स सरोगेसी करवाना चाहते हैं उनके पास सर्टिफिकेट ऑफ एसेंशियलिटी और सर्टिफिकेट ऑफ एलिजिबिलिटी होना चाहिए जो इशू करता है सरोगेट बोर्ड। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही है। जब तक आपके पास ये दोनों सर्टिफिकेट्स नहीं होंगे आपको सरोगेसी की परमिशन नहीं मिलेगी इंडिया में। फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि सरोगेट मदर की एज 25 से लेकर 45 के बीच में होना चाहिए। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि सरोगेट मदर की एज यहाँ पर 25 से लेकर 35 के बीच में होना चाहिए। फ्रेंड्स, इसके अलावा भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस एक्ट के, आइए उनको भी देख लेते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, यहाँ पर जो कपल्स भी सरोगेसी करवाना चाहते हैं उनका कोई भी यहाँ पर सर्वाइविंग चाइल्ड नहीं होना चाहिए। यहाँ पर अगर उनका कोई मेंटली या फिजिकली चैलेंज चाइल्ड है तो वो सरोगेसी करवा सकते हैं। और यहाँ पर जो सरोगेट मदर है वो लाइफ में सिर्फ एक बार ही सरोगेसी परफॉर्म कर सकती है और साथ-साथ उसका मेडिकल और फिजिकल फिटनेस का खर्चा यहाँ पर कपल को देना पड़ेगा, मगर इसके अलावा कोई और फाइनेंशियल बेनिफिट कपल नहीं दे सकता है सरोगेट मदर को। और यहाँ पर सरोगेट मदर जो है वो क्लोज रिलेटिव होना चाहिए इंटेंडिंग कपल की। तो फ्रेंड्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे सरोगेसी एक्ट के बारे में। इस एक्ट के साथ साथ the artificial reproductive technology act भी आया था, उस एक्ट को भी आप जरूर पढ़िएगा, वो एक्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बात करता है जीनोबॉट्स के बारे में। यहाँ पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि जीनोबॉट्स को लिविंग रोबोट्स भी बोला जाता है। सेकंड स्टेटमेंट ये है कि जीनोबॉट्स को बनाया गया है स्टेम सेल से और ये स्टेम सेल्स लिए गए थे फ्रॉग से, यानी कि मेडक्स। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि जीनोबॉट्स रिप्रोड्यूस भी कर सकते हैं और वो रिप्रोड्यूस करते हैं काइनेटिक रेप्लिकेशन के थ्रू। और यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर तीनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं तो उसका आंसर हो जाएगा डी। आइए फ्रेंड्स, कुछ और बातें भी डिस्कस कर लेते हैं जीनोबॉट्स के बारे में। जीनोबॉट को जिस फ्रॉग के स्टेम सेल से बनाया गया है वो एक अफ्रीकन फ्रॉग है जिसका नाम है जिनोपस लेविस। जीनोबॉट्स पहली बार न्यूज़ में थे 2020 में, जब इनको यूनिवर्सिटी ऑफ वर्मोंट और टफ्ट्स यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट ने इनको डेवलप किया। और इस वक्त जो रिसर्च चल रही है जीनोबॉट्स में, उसमें अब हम देखते हैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भी इन्वॉल्व हो गई है। और यहाँ पर सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि ये लिविंग रोबोट्स तो हैं ही हैं, मगर अब ये रिप्रोड्यूस करने लगे हैं, इनके खुद के बच्चे भी होने लगे हैं और जिस प्रोसेस से ये रिप्रोड्यूस कर रहे हैं वो भी बायोलॉजी में देखी नहीं गई थी और इसका नाम है काइनेटिक रेप्लिकेशन।
फ्रेंड्स, इन बातों को आप जरूर याद रखिएगा। ये एक बहुत बड़ा साइंटिफिक एडवांसमेंट है हमारे लिए और ऐसी चीज़ों को हमेशा ट्रैक करते रहना चाहिए क्योंकि इनसे कभी भी क्वेश्चन आ सकता है UPSC में। आइए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि the world water development report कौन पब्लिश करता है। फ्रेंड्स, ये रिपोर्ट पब्लिश करता है यूनेस्को। यूनेस्को एक यूएन की एजेंसी है और यहाँ पर ये यूएन वाटर का फ्लैगशिप रिपोर्ट होती है, जहाँ पर इस बारे में ध्यान दिया जाता है कि किस तरह से हम वाटर रिसोर्सेज को यूज़ करें ताकि वो एक सस्टेनेबल मैनर में यूज़ होती रहें और आने वाले जनरेशन के लिए भी पानी की समस्या पैदा ना हो। फ्रेंड्स, इसके अलावा भी काफ़ी रिपोर्ट्स क्लाइमेट को लेकर, डेमोक्रेसी को लेकर, बिजनेस को लेकर न्यूज़ में रहती हैं। उन सब रिपोर्ट्स पर भी हमारी नज़र होनी चाहिए। और फ्रेंड्स, आप जब भी कोई रिपोर्ट पढ़ें तो इस बात पर ध्यान दें कि वो रिपोर्ट कौन सी संस्था निकालती है, उस रिपोर्ट में इंडिया की क्या रैंक है, और इस बात पर ज़रूर ध्यान दें क्या इंडिया की रैंक पिछले पाँच सालों में बढ़ रही है या घट रही है। कई बार ट्रेंड को देखते हुए क्वेश्चन आ जाते हैं। और अगर मैं बात करूं कौन-कौन से इंडेक्सेस या रिपोर्ट न्यूज़ में है, तो यहाँ पर democracy index, press freedom index, world happiness report, corruption perception index, climate change performance index, ये सब इंडेक्सेस न्यूज़ में हैं, तो आप इन सब इंडेक्सेस को जरूर रिवाइज करके एग्जाम में जाइएगा। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के बारे में, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एनबीएफसीज। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि एनबीएफसी एक कंपनी होती है जिसको कंपनीज एक्ट 1956 के अंदर रजिस्टर किया जाता है। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट है कि एनबीएफसीज पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम का पार्ट नहीं होती हैं, इसलिए वो चेक को इशू नहीं कर सकती हैं। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। एनबीएफसी चेक के अलावा डिमांड ड्राफ्ट भी इशू नहीं कर सकती हैं और यहाँ पर जो एनबीएफसी में हम पैसा रखते हैं उस पर आरबीआई का जो deposit insurance credit guarantee corporation होता है उसकी फैसिलिटी भी हमको यहाँ पर नहीं मिलती है। और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि हर एनबीएफसी को रजिस्टर करना पड़ता है अपने आप को आरबीआई के अंदर और आरबीआई हर एनबीएफसी को रेगुलेट करता है। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आरबीआई के अलावा और भी बहुत सारी संस्थाएं एनबीएफसी को रेगुलेट करती हैं और वो वहाँ पर रजिस्टर होती हैं, जैसे कि SEBI, IRDA etcetera. Fourth statement यहाँ पर यह है कि आरबीआई ने recently prompt corrective action framework निकाला है हर एनबीएफसी के लिए। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी गलत है, मगर ये बात सही है कि आरबीआई ने प्रॉम्प्ट करेक्शन एक्शन फ्रेमवर्क तो निकाला है एनबीएफसीज के लिए, मगर यहाँ पर उन एनबीएफसीज को इंक्लूड नहीं किया गया है जो पब्लिक फंड में डील करती हैं, जो गवर्नमेंट की कंपनी है, जो प्राइमरी डीलर हैं या फिर जो हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज है। उन एनबीएफसीज को हटाकर हर एनबीएफसीज के लिए आरबीआई ने प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क निकाला है। फ्रेंड्स, ये प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क बैंकों के लिए भी है और ये एक्शन फ्रेमवर्क तब लागू होता है जब एनपीए आना चालू हो जाते हैं बैंकों के अंदर या फिर एनबीएफसी के अंदर। इस क्वेश्चन में हमको करेक्ट स्टेटमेंट को मार्क करना है, तो यहाँ पर फ्रेंड्स पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, मगर थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए।
आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है पूसा कैप्सूल के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि the Indian Agriculture Research Institute ने पूसा कैप्सूल को डेवलप किया है और ये एक माइक्रोबियल कैप्सूल है। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोलता है कि पूसा एक इंसेक्टिसाइड है जो फार्मर यूज़ कर सकते हैं अपने खेतों में और इसके बाद उनको केमिकल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट गलत है और यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि हमको रॉन्ग स्टेटमेंट को मार्क करना है, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी टू ओनली। आइए अब हम पूसा कैप्सूल के बारे में कुछ और बातें भी जान लेते हैं। फ्रेंड्स, पूसा कैप्सूल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो हम पराली जलाने की समस्या देखते हैं नॉर्थ इंडिया में, दिल्ली में पॉल्यूशन हो जाता है इसकी वजह से, उस समस्या का सोल्यूशन है पूसा कैप्सूल। यहाँ पर अगर फार्मर्स पूसा कैप्सूल को यूज़ करते हैं तो जो उनकी पराली है वो धीरे धीरे कन्वर्ट हो जाएगी खाद में, क्योंकि ये एक माइक्रोबियल कैप्सूल है, वो उसको डिकम्पोज कर देगा और आने वाले टाइम में वही पराली फर्टिलाइज़र का काम करेगी। तो एयर पॉल्यूशन की समस्या को देखते हुए पूसा कैप्सूल बहुत इंपॉर्टेंट है और इसलिए ये न्यूज़ में भी है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन बात कर रहा है फ्रेंड्स हेयर कट की, और ये कॉन्सेप्ट हम सुनते हैं बैंकिंग सेक्टर में। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि हेयर कट का ये मतलब होता है कि जब कोई भी एसेट मार्केट वैल्यू से कम करी जाती है, क्योंकि उसको हम गिरवी रखने वाले हैं एक लोन के लिए, तो उसकी वैल्यू हम मार्केट वैल्यू से कम आंक के चलते हैं। इस चीज़ को बोला जाता है हेयर कट। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इसको हम और अच्छे से समझ सकते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। फ्रेंड्स, मान लीजिए आपके पास एक घर है और आपको इस वक्त लोन की रिक्वायरमेंट है, तो बैंक आपसे कुछ गिरवी रखने को बोलेगी तो आप अपना घर गिरवी रख सकते हैं। मगर आपके घर का मार्केट रेट इस वक्त चल रहा है मान लीजिए 10 लाख, मगर बैंक यहाँ पर आपके घर की वैल्यू सिर्फ 8 लाख ही मानेगी, उसको वो थोड़ा कम मान के चलती है मार्केट प्राइस से, और ये जो 2 लाख वो कम मान रही है इसको ही बोला जाता है कि आपका 2 लाख का हेयर कट हो गया है। सेकंड स्टेटमेंट ये बोलता है कि हेयर कट को जब भी निर्धारित किया जाता है तो वो इस बात पर डिपेंड नहीं करता है कि क्या लिक्विडिटी रिस्क है या फिर कितना अमाउंट हम देने वाले हैं लोन के फॉर्म में। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि इन सब बातों को देखते हुए ही हेयर कट डिसाइड होता है कि क्या रिस्क एसोसिएटेड है लोन के साथ साथ, जिसको हम लोन दे रहे हैं उसके साथ क्या रिस्क है, जो कोलेट्रल वो हमको दे रहा है क्या वो मार्केट में जल्दी बिक पाएगी कि नहीं। इन सब बातों पर ही डिपेंड करता है कि कितना हेयर कट बैंक लगाने वाली है। फ्रेंड्स, हमने देखा है UPSC में कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन बहुत आते हैं और खासकर जो कीवर्ड्स होते हैं उनको लेकर UPSC बहुत बार क्वेश्चन पूछ चुका है। तो आप जब भी पढ़ाई करें तो आप उन कीवर्ड्स और कॉन्सेप्ट्स पर नज़र रखें, ये क्वेश्चन आपसे कभी भी पूछे जा सकते हैं। आइए फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन है UPI 123 पे के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि UPI 123 पे इम्प्रूव करेगा यूपीआई की एक्सेस, क्योंकि अब इसको फीचर फ़ोन वाले यूज़र भी यूज़ कर पाएंगे। सेकंड स्टेटमेंट ये है कि UPI 123 पे जो USSD based process होती है उसको रिप्लेस कर देगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको मार्क करना है करेक्ट स्टेटमेंट और यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। फ्रेंड्स, UPI 123 पे फीचर फ़ोन के लिए निकाला गया है और इसको डेवलप किया गया है National Payment Corporation of India ने, साथ साथ आरबीआई ने और इंडियन बैंक एसोसिएशन ने। फ्रेंड्स यूपीआई 123 पे यूज़ करने के लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसको चार अलग अलग तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। और जो पहले फीचर फ़ोन में U S S D based process होती थी, जहां पर स्टार डबल नाइन हैश को यूज़ करना पड़ता था यूपीआई पेमेंट के लिए, उसको अब ये रिप्लेस कर देगा और कुछ अलग ऑप्शन देगा फीचर फ़ोन के यूजर्स को। फ्रेंड्स, इंडिया में अभी भी लगभग 40 करोड़ लोग फीचर फ़ोन यूज़ करते हैं, इसलिए ये डेवलपमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है उन लोगों को फाइनेंशियल इंक्लूजन की तरफ बढ़ाने के लिए। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स कार्ड टोकनाइजेशन के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि कार्ड टोकनाइजेशन चालू हो जाएगा फर्स्ट अप्रैल 2022 से। सेकंड स्टेटमेंट ये है कि कार्ड टोकनाइजेशन एक प्रोसेस होती है जहां पर आपका जो एक्चुअल कार्ड डिटेल्स है उसको रिप्लेस कर दिया जाता है किसी यूनिक कोड से या किसी टोकन से। फ्रेंड्स, ये यूपीआई की तरह ही है, जैसे कि आप एक बैंक अकाउंट पर बहुत सारे यूपीआई बना सकते हैं और उस यूपीआई आईडी की वजह से आपका जो रियल बैंक अकाउंट है वो किसी को नहीं पता चलता। इसी तरह से आप जब कार्ड टोकनाइजेशन यूज़ करेंगे तो जो आपके यहाँ पर रियल कार्ड डिटेल्स हैं वो किसी और को पता नहीं चलेंगी और आपका कार्ड यहाँ पर और सिक्योर हो जाएगा। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि यूज़र को यहाँ पर एक नॉमिनल फ़ी देनी पड़ेगी कार्ड टोकनाइजेशन के लिए। फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि कार्ड टोकनाइजेशन प्रोसेस से आपकी जो पेमेंट है वो और सिक्योर हो जाएगी, सुरक्षित हो जाएगी। यहाँ पर हमको मार्क करना है करेक्ट स्टेटमेंट। फ्रेंड्स, पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसको 1 अप्रैल नहीं 30 जून से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपको एक यूनिक कोड या टोकन मिलता है। थर्ड स्टेटमेंट सही नहीं है क्योंकि यहाँ पर यूजर से कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा इस प्रोसेस के लिए। फोर्थ स्टेटमेंट फ्रेंड्स बिल्कुल सही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सेकंड और फोर्थ स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, टू एंड फोर ओनली। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन बात करता है एग्रीमेंट ऑफ एग्रीकल्चर की जो डब्ल्यू टी ओ के अंदर साइन किया गया है। पहला स्टेटमेंट है फ्रेंड्स यहाँ पर एम्बर बॉक्स सब्सिडीज़ के बारे में। ऐसी सब्सिडीज़ जो ट्रेड को डिस्टॉर्ट करती है और जो एक्सपोर्ट होने वाला प्रोडक्ट है उसकी प्राइस को कम कर देती है, उसको हम एम्बर बॉक्स सब्सिडी के अंदर रखते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट है ग्रीन बॉक्स सब्सिडीज़। ऐसी सब्सिडीज़ जो डेवलपिंग कंट्रीज़ और लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज़ दे सकती हैं उसको बोला जाता है green box subsidies. Third statement है special and differential treatment box subsidies. ऐसी सब्सिडीज़ जो हर कंट्री को मिलती हैं वो इसके अंदर रखी जाती हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर हमको जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है उसको मार्क करना है। फ्रेंड्स यहाँ पर पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है मगर सेकंड स्टेटमेंट और थर्ड स्टेटमेंट गलत हैं, क्योंकि फ्रेंड्स ग्रीन बॉक्स सब्सिडीज हर कंट्री को मिलती हैं और special and differential treatment box subsidies सिर्फ डेवलपिंग और लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को मिलती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट गलत है और सिर्फ फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी टू एंड थ्री ओनली, क्योंकि यहाँ पर हमको इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स को मार्क करना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है general agreement on trade in services के बारे में। ये भी फ्रेंड्स डब्ल्यू टी ओ के अंदर ही आता है। यहाँ पर डिफरेंट मोड दिए गए हैं सर्विसेज के, उसको हमको देखना है कि वो सही तरह से मैच हैं कि नहीं है। जैसे कि मोड वन में वो सर्विसेज आती हैं जहाँ पर आप कंजम्पशन अब्रॉड करते हैं, यानी कि आप बाहर जाके उन सर्विसेज को कंज्यूम करते हैं। सेकेंड मोड में वो सर्विसेज आती हैं जहाँ पर क्रॉस बाउंड्री सप्लाई होता है। थर्ड मोड में कमर्शियल प्रेजेंस होता है दूसरी कंपनीज का अलग-अलग कंट्रीज़ में। फोर्थ मोड में जो नेचुरल पर्सन्स हैं उनका मूवमेंट होता है सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट मार्क करना है। फ्रेंड्स यहाँ पर पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि मोड वन में क्रॉस बॉर्डर सप्लाई आता है। फ्रेंड्स यहाँ पर बैंकिंग सर्विसेज हुई, आर्किटेक्चरल सर्विसेज हुई, जिसको हम ईमेल के थ्रू या फिर ऐप के थ्रू दे सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं मोड वन सर्विसेज, और ये आती हैं क्रॉस बॉर्डर सप्लाई के अंदर। सेकंड मोड होता है कंजम्पशन अब्रॉड। फ्रेंड्स यहाँ पर ये होता है कि बाहर का कोई व्यक्ति हमारी कंट्री में आता है सर्विसेज लेने के लिए, जैसे कि फ्रेंड्स टूरिस्ट आते हैं, मेडिकल टूरिज्म भी देखने को मिलता है। ये सब सर्विसेज किसके अंदर आएंगी? कंजम्पशन अब्रॉड के अंदर, यानी कि मोड टू। मोड थ्री होता है फ्रेंड्स कमर्शियल प्रेजेंस, जहाँ पर दूसरी कंपनीज हमारी कंट्री में आकर सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं और वो अपनी कंपनी को यहाँ पर इस्टेब्लिश करती हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि कोई फॉरेन होटल यहाँ पर इंडिया में खुलती है तो वो यहाँ पर बाहर की होटल है जो इंडिया में सर्विसेज को प्रोवाइड कर रही है। फोर्थ मोड में फ्रेंड नेचुरल पर्सन्स का मूवमेंट होता है, जैसे कि मान लीजिए इंडिया का डॉक्टर बाहर जाके इलाज करे या फिर इंडिया का टीचर बाहर जाके पढ़ाए। ऐसी सर्विसेज मोड फोर में आती हैं क्योंकि यहाँ पर एक्चुअल मूवमेंट होता है नेचुरल पर्सन्स का। इस क्वेश्चन में हमको मार्क करना था करेक्ट स्टेटमेंट, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि मोड थ्री और मोड फोर ही सही हैं, फर्स्ट और सेकंड मोड गलत हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा टू एंड थ्री ओनली, यानी कि बी। ये डब्ल्यू टी ओ के क्वेश्चंस इसलिए इंपॉर्टेंट हैं फ्रेंड्स क्योंकि इंडिया ने रिसेंटली हम देखते हैं एफ टी ए साइन करा है ऑस्ट्रेलिया से, यू ए ई से, और बहुत जल्दी हम यू के से भी हमारा एफ टी ए फाइनलाइज करने वाले हैं और भी आने वाले समय में हमको काफ़ी एफ टी ए देखने को मिल सकते हैं इंडिया के दूसरी कंट्री के साथ। तो उस सिनारियो में हमको ये सब चीज़ें पता होना चाहिए। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स सॉवरेन बॉन्ड्स के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि सॉवरेन बॉन्ड्स क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट होती हैं जो इशू करी जाती हैं नेशनल गवर्नमेंट द्वारा।
फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि सॉवरेन बॉन्ड क्रेडिट नहीं डेबिट इंस्ट्रूमेंट होती हैं जो नेशनल गवर्नमेंट इशू करती है। सेकंड स्टेटमेंट है यहाँ पर कि सॉवरेन बॉन्ड इशू की जाती हैं गवर्नमेंट के द्वारा डोमेस्टिक करेंसी में, यानी कि अगर इंडिया सॉवरेन बॉन्ड को इशू करेगा तो रुपीज़ के टर्म्स में करेगा। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि सॉवरेन बॉन्ड को आप फॉरेन करेंसी के टर्म्स में भी इशू कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको मार्क करना था करेक्ट स्टेटमेंट, मगर यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं तो उसका आंसर हो जाएगा D, neither one nor two. आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है ऑयल प्राइसेस के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि जीएसटी के अंदर पेट्रोल और डीजल के प्रोडक्ट्स नहीं आते हैं। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि जो एक्साइज ड्यूटी लगती है पेट्रोल पर और डीजल पर वो स्टेट गवर्नमेंट्स लगाती हैं। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि एक्साइज ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है। थर्ड स्टेटमेंट है यहाँ पर कि पेट्रोल और डीजल पर वैट लगाया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि वैट लगाता है स्टेट गवर्नमेंट। और इस क्वेश्चन में हमको मार्क करना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो हमने देखा सेकंड और थर्ड तो गलत है, तो सिर्फ फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा वन ओनली। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करें कि कौन कौन से प्रोडक्ट्स जीएसटी से बाहर हैं, तो अल्कोहल, नेचुरल गैस, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब चीज़ें भी जीएसटी के अंदर इंक्लूडेड नहीं है, ये बात भी आप याद रखिएगा। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है इन्फ्लेशन के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि डिमांड पुल इन्फ्लेशन तब होता है जब प्रोडक्शन डिक्रीज हो जाता है और मनी सप्लाई इंक्रीज हो जाती है। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि डिमांड पुल इन्फ्लेशन तब होता है जब डिमांड इंक्रीज होती है किसी भी प्रोडक्ट की और उसका प्रोडक्शन इतना इंक्रीज नहीं हो पा रहा है जितनी डिमांड है, इसलिए इसको बोला जाता है डिमांड पुल इन्फ्लेशन। यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट है कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का, जो बोलता है कि कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन तब होता है जब इनपुट कॉस्ट बढ़ जाती है प्रोडक्ट्स की। इसका यह मतलब है कि जब रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट बढ़ जाएगी तो ऑटोमेटिकली प्रोडक्ट की कॉस्ट भी बढ़ेगी, जिसकी वजह से हमको इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। और अगर कर्मचारियों की तनख्वाह भी बढ़ती है तब भी प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ती है और उसकी वजह से भी हमको इन्फ्लेशन देखने को मिलता है, जिसको हम बोलते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। फ्रेंड्स, यहाँ पर पहला स्टेटमेंट गलत है, सेकंड स्टेटमेंट सही है और यहाँ पर हमको मार्क करना है करेक्ट स्टेटमेंट, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा टू ओनली, यानी कि बी। इस समय इन्फ्लेशन काफ़ी न्यूज़ में है, तो इन्फ्लेशन के बारे में आप जितना और पढ़ सकें वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इन्फ्लेशन के कॉन्सेप्ट पर UPSC में बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है और आगे भी आ सकता है। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन के ऐसे कौन से प्रोविजन है जो दिखाते हैं कि इंडिया के अंदर सेक्युलर कैरेक्टर है। यहाँ पर हमको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, preamble, directive principles of state policy, fundamental rights. तो यहाँ पर हमको देखना है क्या इन तीनों के अंदर हमको सेक्युलर कैरेक्टर देखने को मिलता है और यहाँ पर हमको मार्क करना है करेक्ट कोड को। इन तीनों के अंदर ही हमको सेकुलर कैरेक्टर देखने को मिलता है। प्रियम्बल के अंदर तो हमको सेकुलर वर्ड देखने को ही मिलता है। Directive principle of state policy में हमको यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात होती हुई दिखती है, तो वहाँ पर हम देखते हैं सेकुलर कैरेक्टर। और फंडामेंटल राइट्स के अंदर हम फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करते हैं तो वहाँ पर हमको दिखता है सेक्युलर करेक्टर। तो इसलिए हमको इन तीनों में ही सेक्युलर करेक्टर देखने को मिल रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन टू वन थ्री, यानी कि डी ऑप्शन। आइए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि इंडिया में जो एमपी हैं और एमएलए हैं वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड नहीं कर सकते। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि एमपीज और एमएलए ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड कर सकते हैं, मगर वो कौन सा ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड कर सकते हैं ये चीज़ को डिफाइन किया जाता है पार्लियामेंट के द्वारा या फिर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली द्वारा। क्योंकि फ्रेंड्स जब कोई भी एमपी या एमएलए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर जाता है तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर वो एक ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड कर रहा होता है, पूरा council of minister office of profit के अंदर ही आता है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि the term office of profit constitution में कहीं पर भी मेंशन नहीं है। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। हमारे संविधान में आर्टिकल 102 में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का जिक्र होता है, मगर फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे संविधान में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को डिफाइन नहीं किया गया, ये बात आपको याद रखना चाहिए। और यहाँ पर हमको मार्क करना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट भी गलत है और दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा D, neither one nor to. आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स यहाँ पर हमको देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और ये सब स्टेटमेंट्स दिए गए हैं इकोनॉमिक रिकवरी के कॉन्टेक्स्ट में। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोलता है कि के शेप की रिकवरी हमको देखने को मिलती है जब एक बार रिसेशन आता है और डिफरेंट पार्ट ऑफ इकोनॉमी फिर डिफरेंट डिफरेंट रेट से और टाइम से ग्रो करना चालू करते हैं, तो तब हम बोलते हैं कि हमको इकोनॉमिक रिकवरी देखने को मिल रही है के शेप में। सेकंड स्टेटमेंट ये बोलता है कि जेड शेप की रिकवरी हमको देखने को मिलती है जब इकोनॉमी एकदम से राइज कर जाती है इकोनॉमिक क्रैश के बाद। थर्ड स्टेटमेंट है डब्ल्यू शेप्ड रिकवरी के बारे में, जहां पर इकोनॉमिक ग्रोथ एक बार गिरती है, फिर उठती है, फिर गिरती है और उसके बाद फिर रिकवर करना चालू करती है। फोर्थ स्टेटमेंट है यहाँ पर यू शेप्ड रिकवरी के बारे में, और इस टाइप की रिकवरी में हमको बहुत जल्दी ही इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिलती है और बहुत जल्दी इकोनॉमी रिकवर कर जाती है। यहाँ पर हमको देखना था कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। जो फोर्थ स्टेटमेंट है यानी कि डी ऑप्शन, ये इनकरेक्ट है क्योंकि यू शेप्ड रिकवरी में हमको पहले फॉल देखने को मिलता है और एक लंबे समय तक हमको लो इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिलती है और उसके बाद ग्रेजुअली इकोनॉमिक रिकवरी देखने को मिलती है और इकोनॉमिक ग्रोथ देखने को मिलती है। इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पर फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, बाकी तीनों ए बी और सी सही हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा डी। कोविड पेंडेमिक के बाद इकोनॉमिक रिकवरी काफ़ी न्यूज़ में है, तो इकोनॉमिक रिकवरी से लेकर जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो सब आपके क्लियर होना चाहिए। इकोनॉमिक रिकवरी पर और इन्फ्लेशन पर कभी भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इन दोनों टॉपिक्स को आप बहुत ही अच्छे से तैयार करिएगा अपने पेपर के लिए। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यह क्वेश्चन है फ्रेंड्स पल्सेस के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि इंडिया लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, कंज्यूमर है और इम्पोर्टर है पल्सेस का पूरे वर्ल्ड में। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर बोलता है कि खरीफ पल्सेस 60% कंट्रीब्यूट करती हैं टोटल प्रोडक्शन में।
थर्ड स्टेटमेंट ये बोलता है कि तूर या अरहर पल्सेस जो होती हैं उसका शेयर सबसे ज़्यादा है पूरे पल्सेस में, यानी कि 40% प्रोडक्शन इंडिया में तूर दाल का, अरहर दाल का होता है। यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट मार्क करना है। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि खरीफ पल्सेस नहीं राबी पल्सेस 60% कंट्रीब्यूट करती हैं टोटल प्रोडक्शन में। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है क्योंकि gram is the dominant pulse जो 40% कंट्रीब्यूट करती है और तूर या अरहर दाल सिर्फ 15 से 20% कंट्रीब्यूट करती है। यहाँ पर उड़द की दाल, मूंग दाल 8 से 10% कंट्रीब्यूट करती हैं इंडिया के टोटल प्रोडक्शन में। आइए फ्रेंड्स अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यह क्वेश्चन बात करता है द बैटल ऑफ सरिया घाट के बारे में। यह क्वेश्चन हमसे पूछता है कि ये युद्ध किसके बीच हुआ था।
पहला ऑप्शन है Ahom kingdom and Mughal empire, second option है British and France forces, third है ब्रिटिश एंड मद्रास, फोर्थ है Maratha and Mughal forces. Friends इसका सही आंसर है A Ahom kingdom and Mughal empire. इस बैटल की यूनिक बात यह है कि अहोम किंगडम ने यहाँ पर मुगल फोर्सेस को हरा दिया था और अहोम किंगडम के लीडर थे यहाँ पर लचित बोरफुकन। उनकी लीडरशिप में यहाँ पर अहोम किंगडम ने मुगल अंपायर की फोर्सेस को हराया, जो एक बहुत बड़ी बात थी उस समय के लिए। ये बैटल फ्रेंड्स गुवाहाटी के पास ब्रह्मपुत्रा रिवर पर लड़ा गया था। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको air prevention and control pollution act के अंदर बनाया गया है। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है। एक्चुअली इसको water prevention and control of pollution act 1974 के अंदर बनाया गया है। यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट ये है कि सीपीसीबी का प्रिंसिपल काम यह है कि वो एयर क्वालिटी को इम्प्रूव करे और प्रिवेंट करे, कंट्रोल करे एयर पॉल्यूशन को हमारे देश में। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स यहाँ पर फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है और सेकंड स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा टू ओनली। और सीपीसी के अंतर्गत environment protection act 1986, water act, air pollution control act, ये सब एक्ट आते हैं जिस पर नज़र बनाए रखता है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर परमिसेबल लेवल ऑफ नॉइस के बारे में। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये है कि इंडस्ट्रियल एरिया में नॉइस लेवल 70 से लेकर 75 डेसिमल तक परमिसेबल है। सेकंड स्टेटमेंट है कमर्शियल एरिया में noise level 70 to 60 decimal permissible है। रेसिडेंशियल एरिया में noise level 60 to 50 decimal level permissible है। साइलेंस जोन में नॉइस लेवल 50 से लेकर 40 डेसिमल तक परमिसेबल है। यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना है करेक्ट स्टेटमेंट।
सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट गलत हैं, फर्स्ट और फोर्थ स्टेटमेंट सही है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। इंडस्ट्रियल एरिया में हमको 75 से लेकर 70 तक डेसिमल लेवल की नॉइज़ परमिसेबल है, कमर्शियल एरिया में 65 से लेकर 55 तक, रेसिडेंशियल एरिया में 55 से लेकर 45 तक और साइलेंस जोन में 50 से लेकर 40 तक डेसिमल लेवल की नॉइज़ परमिसेबल है। आइए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि नेताजी के बर्थडे पर पराक्रम दिवस मनाया जाता है 23 जनवरी को। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि बोस जी ने कांग्रेस का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीता था हरिपुरा में 1938 में और 1939 में। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि नेताजी ने खुद का न्यूज़पेपर निकाला था स्वराज नाम से। फ्रेंड्स यहाँ पर तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में। और recently prime minister Modi ji ने नेताजी की एक स्टैचू को भी इनॉग्रेट किया था जो होलोग्रामिक फॉर्म में थी और आने वाले समय में वहाँ पर हमको एक रियल स्टैचू भी देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। आइए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलर पावर के बारे में। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि इंडिया ओवरऑल फिफ्थ नंबर पर आता है सोलर पावर डिप्लॉयमेंट में। यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट ये है कि सोलर पावर कंट्रीब्यूशन में इस वक्त सोलर ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है इंडिया के एनर्जी प्रोडक्शन में, कंपेयर अगर हम करते हैं इसको विंड एनर्जी से। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि विंड एनर्जी का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है और सोलार का कम है। और यहाँ पर हमको मार्क करना है करेक्ट स्टेटमेंट, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ओनली वन यानी कि ए।
फ्रेंड्स आने वाले समय में हमको और भी सोलर एनर्जी प्रोड्यूस होते हुए देखेगी, क्योंकि इंडिया ने ये टारगेट लिया है कि 2030 तक 450 वाट एनर्जी हम रिन्यूएबल सोर्सेज से प्रोड्यूस करेंगे, जिसमें से 300 गीगावाट एनर्जी सोलर पावर से हम प्रोड्यूस करने वाले हैं। आइए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक के बारे में। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट है प्रकृति ऐप के बारे में, जो एक ग्रीवियंस ऐप है जहाँ पर आप ये रिपोर्ट कर सकते हैं कि कहाँ पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक मैन्युफैक्चर हो रही है, कहाँ उसकी बिक्री हो रही है, कहाँ उसका यूज़ हो रहा है। और फ्रेंड्स पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि इंडिया में बहुत ही जल्द ब्लैंकेट बैन लगने वाला है सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर 1 जुलाई 2022 से। फ्रेंड्स यहाँ पर हमको रॉन्ग स्टेटमेंट को मार्क करना है और यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा D, neither one nor two. और यहाँ पर हमको ये बात भी नोट करना चाहिए कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ये चीज़ मॉनिटर करेगा कि कहाँ पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक का यूज़ हो रहा है, कहाँ पर नहीं हो रहा है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends international day to combat Islamophobia के बारे में।
यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने कंसेंसस के आधार पर इस रेजोल्यूशन को पास किया और ये बात रिकॉग्नाइज करी कि 15 मार्च को हम international day to combat Islamophobia को मनाएंगे। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि इस रेजोल्यूशन को इंट्रोड्यूस करा सऊदी अरेबिया ने। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसको इंट्रोड्यूस किया था पाकिस्तान ने। यहाँ पर हमको ये बात भी नोट करना चाहिए कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ ने इस रेजोल्यूशन को बनाया था और पाकिस्तान ने इसको इंट्रोड्यूस करा। और अगर हम बात करें कि 15 मार्च को ही क्यों सिलेक्ट करा गया, तो इसका रीज़न ये है कि इस दिन न्यूजीलैंड की दो मस्जिदों पर अटैक किया गया था और वहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट किया गया था, जिसमें लगभग 30 से 40 लोगों की जान भी चली गई थी। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन में फ्रेंड्स इकोफिन और की बात की गई है।
Ecotype,
यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। पहला स्टेटमेंट है इकोफिन्स वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जहाँ पर जिनके जेनेटिक्स तो सेम रहते हैं मगर मॉर्फोलॉजिकली वो डिफरेंट होते हैं और ये सब बिलोंग करते हैं एक ही स्पीशी को, यानी कि सेम स्पीशी को। फ्रेंड्स, यहाँ पर मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है आकृति या फिर बनावट, यानी कि बनावट अलग हो सकती है मगर जो जीन्स हैं, जेनेटिक्स हैं, वो सिमिलर रहते हैं। यहाँ पर ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसी चीज़ को हम बोलते हैं इकोफिन। सेकंड स्टेटमेंट है यहाँ पर के बारे में, वो स्पीशीज़ के अंदर देखा जाता है जहाँ पर हमको माइनर जेनेटिक वेरिएशन देखने को मिलता है।
Ecotype,
फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है और यहाँ पर हमको मार्क करना था करेक्ट स्टेटमेंट, तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा बोथ 1 एंड 2। और अगर हम बात करें कि इकोफिन्स डेवलप कैसे होते हैं, तो फ्रेंड्स होता यह है कि जब सेम स्पीसीज के ऑर्गेनिजम्स डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर रहना चालू करते हैं तो उस डिफरेंट जगह को अडॉप्ट करने के लिए उनके अंदर कुछ फिजिकल चेंजेस आना चालू हो जाती हैं, जिसको हम बोलते हैं मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस, मगर उनके जेनेटिक्स सेम रहते हैं और वो फिजिकल चेंज आता है क्योंकि वो डिफरेंट एनवायरनमेंट में रहना चालू कर देते हैं, तो उसको हम बोलते हैं इकोफिन। और फ्रेंड्स, जब कोई भी ऑर्गेनिज्म लंबे समय तक दूसरे एनवायरनमेंट में रहना चालू कर देता है तो हम ये देखते हैं कि एवोल्यूशन की वजह से उसके अंदर जेनेटिक चेंजेस भी आना चालू हो जाते हैं, जिसको हम बोलते हैं।
Ecotypes,
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, क्लाइमेट चेंज को लेकर और ऑर्गेनिजम्स को लेकर काफ़ी क्वेश्चंस UPSC में आते हैं, इसलिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स माइक्रोप्लास्टिक्स के बारे में। माइक्रोप्लास्टिक्स वो प्लास्टिक्स होती हैं जिसका डायमीटर 10 मिलीमीटर से कम होता है, पहला स्टेटमेंट ये बोलता है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि आईयूसीएन के अकॉर्डिंग जो 80% मरीन कचरा है उसमें माइक्रोप्लास्टिक देखे जाते हैं। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि गवर्नमेंट ऑफ नॉर्वे, आईएमओ और यूएनईपी ने मिलकर गो लिटर पार्टनरशिप लॉन्च की है, जहां पर वो समुद्र के कूड़े को कम करने की कोशिश करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना है करेक्ट आंसर। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर फ्रेंड्स गलत है क्योंकि माइक्रोप्लास्टिक ऐसे प्लास्टिक्स होते हैं जिनका डायमीटर 5 मिलीमीटर से भी कम होता है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। थर्ड स्टेटमेंट भी फ्रेंड यहाँ पर गलत है क्योंकि यहाँ पर जो ग्लो लिटर पार्टनरशिप है वो गवर्नमेंट ऑफ नॉर्वे, आईएमओ और एफएओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर बनाई गई है। और ये पार्टनरशिप यहाँ पर जो स्मॉल आइलैंड कंट्रीज़ हैं उनको सपोर्ट करेगी, लीस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज़ को सपोर्ट करेगी, ताकि वो मरीन लिटर को रिड्यूस कर सकें और प्रिवेंट कर सकें बढ़ने से। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको ये बात भी नोट करना चाहिए कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट असेंबली ने 2 मार्च 2022 को अपने फिफ्थ सेशन में ये बोला कि हमको 2024 तक ग्लोबल प्लास्टिक ट्रीटी देखने को मिलेगी। ये एक इंटरनेशनल लीगली बाइंडिंग ट्रीटी होगी जिसके तहत हम प्लास्टिक पोल्यूशन को एंड करेंगे। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन है चीता के बारे में। हम जानते हैं कि इंडिया में चीता को रीइंट्रोड्यूस करने की बात की जा रही है, उस कॉन्टेक्स्ट में ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि चीता इंडिया का इकलौता ऐसा लार्जेस्ट मैमल है जो एक्सटेंट हो गया है इंडिया से इंडिपेंडेंस के बाद। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि 50 चीतास को इंट्रोड्यूस करने की बात की जा रही है नेशनल पार्क्स में, जिनको हम इंट्रोड्यूस करेंगे इंडिया के नेशनल पार्क्स में 5 साल के अंदर। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि मध्य प्रदेश के कुनो पालमपुर नेशनल पार्क में सबसे पहले चीता को इंट्रोड्यूस किया जाएगा और ये चीते लाए जाएंगे अफ्रीका से। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। और यहाँ पर हमको चूज़ करना है करेक्ट स्टेटमेंट्स को, तो यहाँ पर 1 2 3 तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी। फ्रेंड्स, यहाँ पर चीतास को कुनो पालमपुर नेशनल पार्क में इसलिए लाया जा रहा है क्योंकि वो एक नेचुरल हैबिटाट रहेगा चीता के लिए। यहाँ पर हमको डेसिडुअस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर चीता जिन जानवरों का शिकार करता है वो जानवर यहाँ पर मौजूद हैं और इस पार्क में लगभग 21 चीता को रीइंट्रोड्यूस किया जा सकता है। इसके अलावा कौन से नेशनल पार्क में चीता को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, अगर हम उनकी बात करें तो यहाँ पर नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी मध्य प्रदेश में है, गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बिश्नोरगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कॉम्प्लेक्स जो भी मध्य प्रदेश में है, यहाँ पर भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है चीता को। इसके अलावा राजस्थान के शाहबाग बुले में जो जैसलमेर में है वहाँ पर भी चीता को लाया जा सकता है और, और राजस्थान के ही मुंडनकरा टाइगर रिजर्व में चीता को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये तो बात हुई चीता की। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करता है विशिष्ट अद्वैतवाद की। पहला स्टेटमेंट यह है कि विशिष्ट अद्वैतवाद के अंदर प्लुरलिटी ऑफ सोल्स को एडमिट किया जाता है, यानी कि विशिष्ट अद्वैतवाद ये बात मानता है कि आत्मा के बहुत सारे स्वरूप हो सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट ये बोलता है कि विशिष्ट अद्वैतवाद के अकॉर्डिंग सोल को, आत्मा को तभी लिबरेशन मिलता है, तभी मोक्ष मिलता है जब वो परमात्मा में मर्ज हो जाती है, यानी कि जब आत्मा परमात्मा में मिल जाती है तभी हम कहते हैं कि हमको मोक्ष प्राप्त हो गया। फ्रेंड्स, यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट गलत है। ये फिलॉसफी द्वैतवाद की है, विशिष्ट अद्वैतवाद की नहीं है। विशिष्ट अद्वैतवाद ये बोलता है कि जब कोई भी आत्मा परमात्मा को समझ लेती है तब उसको लिबरेशन प्राप्त होता है और यहाँ पर आत्मा कभी भी परमात्मा में मर्ज नहीं होती। फ्रेंड्स, फरवरी में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने रामानुज आचार्य जी की स्टैचू ऑफ इक्वालिटी को इनॉग्रेट किया था और विशिष्ट अद्वैतवाद की फिलॉसफी श्री रामानुज आचार्य जी ने ही दी है। वो ट्वेल्थ सेंचुरी के फिलोसोफर थे जिन्होंने ये फिलॉसफी दी। इसके अलावा फ्रेंड्स हमको शंकराचार्य जी की अद्वैतवाद की फिलॉसफी और माधवाचार्य जी की द्वैतवाद की फिलॉसफी पता होना चाहिए। आइए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर इथेनॉल ब्लेंडिंग के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि इथेनॉल ब्लेंडिंग पॉलिसी के तहत India E ten fuel supply April 2022 तक चालू कर सकता है। फ्रेंड्स यहाँ पर पहला स्टेटमेंट सही है और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह बोलता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट लिया है पेट्रोल में, उसको अब पुश कर दिया गया है पेंडेमिक की वजह से 2030 तक। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पहले टारगेट 2030 का लिया था, अब उसको आगे बढ़ाकर 2025 कर दिया है। तो यहाँ पर हमको ये बात याद रखना है कि इस टारगेट को बढ़ाया गया है, ना कि डिले किया गया है पेंडेमिक की वजह से। और फ्रेंड्स अगर हम इथेनॉल की बात करें तो इथेनॉल एक बायोफ्यूल है, ये नेचुरली प्रोड्यूस किया जा सकता है शुगर से, ईस्ट से। और जब भी हम पेट्रोल में इथेनॉल ब्लेंडिंग करते हैं तो पॉल्यूशन कम होता है और जो हमारे पेट्रोल के प्राइसेस हैं वो भी कम हो जाएंगे जब हम इथेनॉल ब्लेंडिंग को यूज़ करेंगे 20% पर। फ्रेंड्स यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना था करेक्ट स्टेटमेंट, तो जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि फर्स्ट स्टेटमेंट सही है और सेकंड गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए वन ओनली। आइए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोलता है कि फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में पावर हाइड्रोजन के थ्रू सप्लाई की जाती है। ये स्टेटमेंट फ्रेंड्स बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि union minister for environment, forest and climate change ने रिसेंटली इनॉग्रेट करा पहला पायलट प्रोजेक्ट जहां पर हम hydrogen based advanced fuel cell electric vehicles को बनाएंगे। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसका इनॉग्रेशन नितिन गडकरी जी ने किया था, जो कि union minister for road transport and highway हैं। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कोई भी एमिशन एमिट नहीं करते हैं, वो सिर्फ वाटर वेपर और गर्म हवा इमिट करते हैं, यानी कि कोई भी पॉल्यूशन हमको यहाँ पर उनसे देखने को नहीं मिलेगा। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना है करेक्ट स्टेटमेंट, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। फ्रेंड्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं। इसके अलावा आपको लिथियम आयन बैटरीज के बारे में भी पता होना चाहिए, आप उसके बारे में भी ज़रूर पढ़ें एग्जाम से पहले। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सरिस्का नेशनल पार्क के बारे में। पहला स्टेटमेंट ये है कि सरिस्का नेशनल पार्क डोमिनेटेड है अरावली हिल्स से। पहला स्टेटमेंट फ्रेंड्स बिल्कुल सही है। यहाँ पर हमको ड्राई और डेसिडुअस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं और यहाँ पर हमको मेडिवल टाइम्स के कुछ मंदिर भी देखने को मिलते हैं। सेकंड स्टेटमेंट ये है कि ये फॉरेस्ट मॉइस्ट और डेसिड्यूअस है। तो फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है, यहाँ पर हमको मॉइस्ट नहीं ड्राई और डेसिड्यूअस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि सरिस्का नेशनल पार्क में हमको leopard, wild dog, jungle cat, hyena, jackal और टाइगर जैसे एनिमल्स देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और यहाँ पर हमको करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा वन एंड थ्री ओनली, यानी कि सी। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है the national pharmaceutical pricing authority के बारे में, जिसको हम एन पी पी ए भी बोलते हैं। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि एन पी पी ए के पास ये अथॉरिटी है कि वो यहाँ पर मैक्सिमम प्राइस फिक्स कर सकता है एसेंशियल मेडिसिन्स और मेडिकल डिवाइसेस की। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि एन पी पी ए हर दूसरे साल ड्रग्स की प्राइसेस को चेंज करता है according to wholesale price index. Friends ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है क्योंकि एन पी पी ए हर दूसरे साल नहीं बल्कि हर साल ही प्राइस को चेंज करता है होलसेल प्राइस इंडेक्स के हिसाब से। और यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना है कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो वो सेकंड स्टेटमेंट है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी टू ओनली। और अगर हम बात करें कि किस एक्ट के तहत यहाँ पर एन पी पी ए प्राइसेस को फिक्स करता है, तो the drug price control order 2013 के तहत यहाँ पर नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी के पास ये पावर है कि वो एसेंशियल मेडिसिन्स की और डिवाइसेस की प्राइस को फिक्स कर सके। आइए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है नेशनल पार्टीज के बारे में। यहाँ पर हमको स्टेटमेंट पढ़ के ये बात पहचाननी है कि कौन सी पार्टी को यहाँ पर नेशनल पार्टी की स्टेटस मिल सकती है। पहला सिनेरियो यहाँ पर यह है कि जनरल इलेक्शन में पार्टी एक्स ने चार लोकसभा की सीटें जीती हैं और साथ में उसको चार परसेंट वोट शेयर भी मिला है चार राज्यों में। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि यहाँ पर वोट शेयर चार परसेंट नहीं छः परसेंट होना चाहिए था। अगर वोट शेयर छः परसेंट होता तो पार्टी एक्स को यहाँ पर नेशनल पार्टी की स्टेटस मिल सकती थी। सेकंड स्टेटमेंट है यहाँ पर कि पार्टी वाई ने दस लोकसभा सीटें जीती हैं आम इलेक्शंस में, तो क्या उसको नेशनल पार्टी की स्टेटस मिल सकती है? फ्रेंड्स यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि यहाँ पर किसी भी पार्टी को अगर नेशनल पार्टी का स्टेटस चाहिए तो एटलीस्ट उसको दो परसेंट सीटें जीतनी पड़ती हैं लोकसभा से, और यहाँ पर ये दो परसेंट सीटें वो भी कम से कम तीन डिफरेंट राज्यों में। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक और कंडीशन होती है जिसके तहत आपको नेशनल पार्टी का स्टेटस मिल सकता है, वो ये है कि अगर किसी भी पार्टी को चार राज्यों में स्टेट पार्टी का दर्जा मिल जाता है तो उसको फिर हम नेशनल पार्टी की तरह रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। यहाँ पर हमको ये बात भी नोट करना चाहिए कि election commission of India national party की स्टेटस देता है और ये स्टेटस दी जाती है election symbols reservation and allotment order 1968 के तहत। और इस वक्त इंडिया में आठ नेशनल पार्टीज हैं: Indian National Congress, BJP, Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, Bahujan Samaj Party, All India Trinamool Congress, Nationalist Congress Party, और नेशनल पीपल्स पार्टी। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब्राहम अकॉर्ड्स के बारे में। ये अकॉर्ड हमको न्यूज़ में सुनने को मिलती है, तो ये अकॉर्ड किसके बारे में है, किस चीज़ से रिलेटेड है? पहला ऑप्शन है Israel Palestine conflict, second option है organisation of Islamic countries, third option है Israel UAE Bahrain, fourth option है Israel and Saudi Arabia. Friends, इसका राइट आंसर है सी, इजराइल यूएई और बहरीन। ये अकॉर्ड इन तीनों कंट्रीज़ ने मिलकर साइन करी है और ये एक पीस ट्रीटी है जहां पर इन तीनों कंट्रीज़ ने मिलकर बोला है कि वो अब मिडिल ईस्ट में शांति चाहते हैं और शांति स्थापित करने के लिए ये तीनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगे। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर रेस्पिरेटरी एयरवे सिक्रेटरी सेल्स के बारे में, जिसको हम बोलते हैं आर ए एस सी। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि आर ए एस सी के अंदर स्टेम सेल लाइक क्वालिटी होती है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि आर ए एस सी के अंदर सेक्रेटरी सेल्स होते हैं जो एल्वियोलाई के अंदर होते हैं, जिस और ये एक प्रोटीन को प्रोड्यूस करते हैं जिसकी ज़रूरत होती है एयरवेज की लाइनिंग में फ्लूइड बनाने के लिए। फ्रेंड्स, ये दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, बोथ वन एंड टू। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आर ए एस सी को हमने रिसेंटली डिस्कवर करा है। इनमें स्टेम सेल लाइक क्वालिटी होती है, यानी कि ये अपना स्वरूप बदल सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर मेडिकल एक्सपर्ट्स ने बताया कि आर ए एस सी सेल्स आगे जाकर एल्वियोलाई सेल्स बन सकते हैं। फ्रेंड्स, फिलहाल इन सेल्स पर स्टडी जारी है और ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इनकी जब हम स्टडी अच्छे से कर लेंगे तो हम लंग कैंसर का क्योर भी ढूंढ सकते हैं। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन बात करता है the criminal procedure identification act 2022 के बारे में। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि इस एक्ट ने ये अथॉरिटी प्रोवाइड की है कि हम बायोमेट्रिक डिटेल्स जैसे कि palm print, retina scan, iris scan ले सकें। फ्रेंड्स, पहला स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह बोलता है कि जो भी डिटेल हम कलेक्ट करेंगे क्रिमिनल्स की, उसको हम सौ साल तक स्टोर कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक या फिर डिजिटल फॉर्म में। यहाँ पर हमको देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि इसको हम स्टोर कर सकते हैं सिर्फ पचहत्तर साल तक, यानी कि सेवेंटी फाइव ईयर्स तक। तो यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा टू ओनली, यानी कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स, ये एक्ट न्यूज़ में था। फ्रेंड्स, ये एक्ट काफ़ी न्यूज़ में था। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर armed forces special power act के बारे में। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह बोलता है कि ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट ने 15 अगस्त 1942 में इस एक्ट को निकाला था एक ऑर्डिनेंस के रूप में, ताकि वो क्विट इंडिया मूवमेंट को सप्रेस कर सके, दबा सके।
पहली बार आफस्पा हमको ब्रिटिश के रूल में देखने को मिलता है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर फ्रेंड्स ये है कि सेक्शन थ्री ऑफ AFSPA state के गवर्नर को और यूनियन टेरिटरी के एडमिनिस्ट्रेटर को ये पावर देता है कि वो किसी भी एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित कर सके। और फ्रेंड्स जब भी कोई एरिया डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित हो जाता है तो फिर वहाँ पर आसफा लगाया जा सकता है। फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है कि कौन से स्टेटमेंट्स यहाँ पर गलत हैं। यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा D, neither one nor two. और रिसेंटली हमने ये देखा था कि आसाम से, नागालैंड से और मणिपुर से आफस्पा को हटाया गया था, इसलिए ये न्यूज़ में था। और आफस्पा के अंदर मिलिट्री को बहुत ज़्यादा पावर मिल जाती है, वहाँ पर वो किसी को भी विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकते हैं, वहाँ पर उनके पास फायरिंग करने की परमिशन भी होती है और भी बहुत सारी पावर्स मिलती हैं यहाँ पर आर्म्ड फोर्सेस को। किसी भी आर्म्ड पर्सन पर कोई भी केस नहीं लगाया जा सकता जब तक कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसकी परमिशन ना दे। तो फ्रेंड्स बहुत ही वैरायटी ऑफ पावर्स यहाँ पर मिलिट्री को मिलती हैं आफस्पा में, इसलिए आफस्पा हमेशा न्यूज़ में रहता है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के बारे में। यहाँ पर जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है उसको हमको पहचानना है। ऑप्शन ए में स्टेटमेंट दी गई है कि ये टेलीस्कोप इंटरनेशनल कोलैबोरेशन से बनाया गया है, जहाँ पर नासा ने पार्टनरशिप करी यूरोपियन और कैनेडियन स्पेस एजेंसीज के साथ। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि ये टेलीस्कोप टाइम में पीछे भी देख सकता है। यह स्टेटमेंट फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, क्योंकि ये टेलीस्कोप 200 मिलियन लाइट ईयर्स दूर से आ रही लाइट को भी देख सकता है, इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पर बोला जाता है कि ये टेलीस्कोप टाइम ट्रेवल कर सकता है पास्ट में। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि ये टेलीस्कोप रेडियो वेव टेलीस्कोप है। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, James Webb telescope infrared telescope है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा सी। फोर्थ स्टेटमेंट में यहाँ पर सही है कि ये telescope L two Lagrange point पर रखा गया है, जो कि यहाँ से 15 लाख किलोमीटर दूर है। और फ्रेंड्स लैग्रांज पॉइंट्स ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर अर्थ और सन की ग्रेविटेशनल फील्ड में एक बैलेंस होता है, इसलिए जो भी ऑब्जेक्ट उस पॉइंट पर रहता है वो हमेशा सन और अर्थ के सिंक में रहता है। और ऐसे पांच पॉइंट्स देखने को मिलते हैं हमको अर्थ और सन के बीच। एल टू पॉइंट का फ़ायदा यह है कि कभी भी यहाँ पर सन की डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ेगी टेलीस्कोप पर, इससे टेलीस्कोप प्रोटेक्टेड रहेगा सोलार वेव से, सोलार स्टॉर्म से। आइए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है संत रविदास जी के बारे में। यहाँ पर पहला पॉइंट ये है कि आदि ग्रंथ साहिब में और पंचावनी में हमको देखने को मिलता है कि गुरु रविदास जी ने क्या लिखा था अपने जीवन काल में। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि गुरु रविदास जी शिष्य थे संत रामानंदा जी के। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि गुरु रविदास जी ने कॉन्सेप्ट दिया था बेगमपुरा का। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स, इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग गुरु रविदास जी का कहना था कि ऐसी दुनिया होनी चाहिए जहाँ पर कोई भी सफरिंग नहीं है, जहाँ पर कोई भी भेदभाव नहीं है जाति के आधार पर या फिर पैसों के आधार पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको चूज़ करना है करेक्ट स्टेटमेंट्स। ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा one two and three only, यानी कि ऑप्शन डी। इसके अलावा हमको ये पॉइंट भी याद रखना चाहिए कि मीराबाई संत रविदास जी की शिष्या थी। आइए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमको करेक्ट स्टेटमेंट को पहचानना है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि मेटावर्स एक कॉम्बिनेशन है टेक्नोलॉजीज़ का जो इंक्लूड करती हैं वर्चुअल रियलिटी, ऑगमेंटेड रियलिटी और वीडियो टेक्नोलॉजी, जहां पर यूज़र को ये लगता है कि वो डिजिटल यूनिवर्स में रह रहा है। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोलता है कि ऑगमेंटेड रियलिटी एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट को क्रिएट करती है जहाँ पर हम रह सकते हैं। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट गलत है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि वर्चुअल रियलिटी आर्टिफिशियल ऑब्जेक्ट्स को इस तरह से प्रोजेक्ट करती है कि वो हमको रियल लगते हैं। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी गलत है। यहाँ पर फ्रेंड्स जो सेकंड स्टेटमेंट है वो बेसिकली वर्चुअल रियलिटी को डिफाइन करता है और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर ऑगमेंटेड रियलिटी को डिफाइन कर रहा है। इसका ये मतलब कि वर्चुअल रियलिटी एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट बनाती है जहाँ पर यूज़र उन चीज़ों को एक्सपीरियंस कर सकता है, और ऑगमेंटेड रियलिटी ये होती है जहाँ पर हम आर्टिफिशियल ऑब्जेक्ट्स के साथ रियल वर्ल्ड एनवायरनमेंट की तरह इंटरेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स मोबाइल, मोबाइल में आप कुछ गेम्स ऐसे खेल सकते हैं जहाँ पर कुछ वर्चुअल एलिमेंट्स भी साथ साथ आपको दिखते हैं। यहाँ पर हम ऑगमेंटेड रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी के बारे में और बात कर लेते हैं। ऑगमेंटेड रियलिटी रियल वर्ल्ड में सेट होती है और वर्चुअल रियलिटी में हर चीज़ वर्चुअल होती है। ऑगमेंटेड रियलिटी में हमको ये लगता है कि हम चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं और हम कंट्रोल कर सकते हैं जैसे कि हम रियल वर्ल्ड में करते हैं, मगर वर्चुअल रियलिटी में हर चीज़ सिस्टम द्वारा, सॉफ्टवेयर द्वारा कंट्रोल की जाती है। वर्चुअल रियलिटी में आपको एंटर करने के लिए एक हेडसेट पहनना पड़ता है, मगर आप ऑगमेंटेड रियलिटी अपने स्मार्टफोन, मोबाइल पर भी देख सकते हैं। ऑगमेंटेड रियलिटी जो है वो वर्चुअल और रियल वर्ल्ड का कॉम्बिनेशन है, मगर वर्चुअल वर्ल्ड में सिर्फ वर्चुअल चीज़ें हैं, फ्रिक्शनल चीज़ें हैं, नकली चीज़ें हैं। ये तीनों ही टर्म्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मेटावर्स, ऑगमेंटेड रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी। और फ्रेंड्स, रिसेंटली फेसबुक ने अपना कंपनी का नाम बदल कर मेटा कर दिया है और मेटावर्स को लेकर बहुत सारी न्यूज़ हमेशा देखने को मिलती है। इसलिए फ्रेंड्स, इन कॉन्सेप्ट्स को आप बहुत ध्यान से समझिएगा और ज़रूर पढ़ के जाइएगा एग्जाम में, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आ सकता है। और इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा वन ओनली, यानी कि ए ऑप्शन।
आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रिसेंटली अभी आईपीसीसी की सिक्स असेसमेंट रिपोर्ट आई थी, उसको लेकर यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि 1988 में वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने इसको सेटअप किया था। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट है कि आईपीसीसी अपने आप को कभी भी इंगेज नहीं करती है साइंटिफिक रिसर्च में। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि आईपीसीसी की रिपोर्ट चार वर्किंग ग्रुप्स ऑफ साइंटिस्ट मिलकर बनाते हैं। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आईपीसीसी की रिपोर्ट तीन वर्किंग ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट मिलकर बनाते हैं और जो सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट है उसमें थर्ड वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट बची है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में हमको करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना था, तो थर्ड स्टेटमेंट गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा वन एंड टू ओनली, यानी कि ऑप्शन बी। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन फ्रेंड्स बुद्धिज्म की डॉक्ट्रिन अनंता या अनात्मा से रिलेटेड है। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये है कि इस डॉक्ट्रिन के अकॉर्डिंग इंसान का कोई भी परमानेंट या फिर इंडिपेंडेंट अस्तित्व नहीं है, यानी कि इंसान के अंदर सोल नहीं है। ये चीज़ यहाँ पर ये डॉक्ट्रिन बोलती है। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। बुद्धिज्म की जो डॉक्ट्रिन है अनंता की, उसका यही मतलब होता है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि जो इंसानों को ये लगता है कि हमारे अंदर सेंसेस हैं, हम चीज़ों को फील कर सकते हैं, ये बेसिकली एक माया है, इंसान को ऐसा लगता है मगर ऐसा होता नहीं है। फ्रेंड्स, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। फ्रेंड्स, बुद्धिज़्म में इंडिविजुअल को संतना माना जाता है, यानी कि वो एक फ्लक्स की तरह है या फिर कंटिन्यूटी की तरह है, जहाँ पर मेंटल और फिजिकल एलिमेंट्स होते हैं मगर उसका कोई परमानेंट एग्जिस्टेंस हमको देखने को नहीं मिलता है। इसलिए जो सेंस ऑफ सेल्फ है जो हम देखते हैं उसको बुद्धिज़्म में क्या बोला जाता है, इसलिए जो सेंस ऑफ सेल्फ है उसको बुद्धिज़्म में माया बोला जाता है। और यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना है करेक्ट स्टेटमेंट, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ वन एंड टू, यानी कि सी ऑप्शन। सिविल सर्विसेज में हमको बुद्धिज़्म पर, जैनिज्म पर काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं हर साल, और हर साल एक ना एक क्वेश्चन बुद्धिज़्म या जैनिज्म से आता ही है। इसलिए फ्रेंड्स इन दोनों को ही आप अच्छे से प्रिपेयर करके जाइएगा अपने एग्जाम में। आइए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स आज का लास्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बारे में। यहाँ पर पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि स्टेट्स के बीच और यूनियन के बीच एक पैरिटी होना चाहिए, समानता होना चाहिए। फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर यह है कि president election first past the post system के अकॉर्डिंग किए जाते हैं। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इंडिया में प्रेसिडेंट के election proportional representation by single transferable vote के आधार पर किए जाते हैं और इंडिया में first past the post system देखने को मिलता है हमको एमएलए और एमपी के चुनाव में।
थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर ये बोलता है कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन सिंगल ट्रांसफरेबल वोट से किए जाते हैं और ये वोटिंग की जाती है सीक्रेट बैलेट के थ्रू। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और यहाँ पर हमको सिलेक्ट करना है करेक्ट स्टेटमेंट। तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है वन एंड थ्री, यानी कि B option one and three only इसका राइट आंसर रहेगा। फ्रेंड्स, इंडिया में इसी साल प्रेसिडेंट के इलेक्शन होने वाले हैं, इसलिए इस डोमेन से भी क्वेश्चन आ सकता है, इस पर भी आप नज़र बनाए रखिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने सिविल सर्विसेज के लिए 50 क्वेश्चंस को कवर किया है। आई होप आपका यहाँ पर रिवीजन हुआ होगा और कुछ नई चीज़ें भी आपको यहाँ पर पता चली होंगी। फ्रेंड्स, सिविल सर्विसेज के पेपर को आप सिर्फ एक एग्जाम की तरह ना लें, बेसिकली ये एक आपके लिए अपॉर्चुनिटी है कि आप दिखा पाएँ कि आप कितने प्रिपेयर्ड हैं अपने देश के लिए काम करने के लिए और अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए। फ्रेंड्स, prelims पेपर की अगर बात करें स्पेसिफिकली तो यहाँ पर आपको कूल माइंड से इस पेपर में बैठना है। एटलीस्ट आपकी इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आप उन दो घंटों में तीन बार क्वेश्चन पेपर को पढ़ लें और सबसे पहली रीडिंग में आप उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें जिन पर आप कम्प्लीटली श्योर हैं। कुछ क्वेश्चंस में आपको दो ऑप्शन के बीच में डाउट होगा, उन क्वेश्चंस को आप ज़रूर अटेम्प्ट करें। उसके बाद फ्रेंड्स, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं, आठ से दस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको आपको अटेम्प्ट करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको उनमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर UPSC में नेगेटिव मार्किंग होती है, इसलिए हमको ये बात ध्यान में रखनी है कि हम कोई भी गलत क्वेश्चन अटेम्प्ट ना करें और गलती से भी यहाँ पर हम गैस वर्क ना करें। तो आप ये टारगेट करें कि आपकी एक्यूरेसी कम से कम 80 से लेकर 90 परसेंट की होनी चाहिए। अगर आपकी एक्यूरेसी 80 टू 90 परसेंट है तो आप ये एग्ज़ाम आराम से निकाल सकते हैं। और जो कोई भी यहाँ पर अपने आप को कंपोज रख पाता है वो इस पेपर को यहाँ पर आसानी से निकाल सकता है। Crazy gk trick टीम की शुभकामनाएं आपके साथ हैं। All the best to you all. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then friends, bye bye and take care.